हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 08 का लेसन सेवन पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे कृषि के उद्भव के बारे में। कृषि का उद्भव किस प्रकार से हुआ, कृषि की शुरुआत किस प्रकार से हुई और समय अंतराल के साथ में किस तरह से इसके अंदर में परिवर्तन हुआ, इसके बारे में इस चैप्टर के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं। और इस चैप्टर को हम दो पार्ट में कवर करेंगे। जो आज का हमारा वीडियो रहेगा ये पार्ट वन का रहने वाला है। पार्ट वन के अंदर में हम बात करेंगे नवपाषाण कालीन क्रांति के बारे में और इसके इंपॉर्टेंस के बारे में, महत्वता के बारे में। नवपाषाण कालीन क्रांति के अंतर्गत किस तरह से कृषि के अंदर में परिवर्तन हुआ, कृषि का आगमन किस प्रकार से हुआ और मनुष्य ने कृषि के साथ संबंध किस प्रकार से स्थापित किए, इसके बारे में इस टॉपिक के अंदर में हम डिस्कस करने वाले हैं। कि इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कई बार एग्जाम में पूछा भी जाता है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, डिटेल से कवर करते हैं। सबसे पहले मैं बात करूं, कृषि का जो आगमन है मानव प्राकृतिक संबंधों में एक महत्वपूर्ण घटक के तौर पे जाना जाता है। जो मानव और प्रकृति का जो संबंध है ना, इंपॉर्टेंस है, दोनों के रिलेशन है, उसके लिए एक इंपॉर्टेंट घटक, इंपॉर्टेंट पार्ट के तौर पे हम देख के चलते हैं। क्योंकि कृषि की शुरुआत से ही मानव प्रकृति के साथ जुड़ता चला गया। उससे पहले का अगर मानव का दिनचर्या देखोगे, पूरा जीवन व्यापन का तरीका देखोगे, तो वहां पे कभी मानव कृषि मतलब प्रकृति से डायरेक्टली इंटरेक्ट नहीं हो रहा था। पर यहाँ पे कृषि के शुरुआत से ही मानव क्या हुआ, डायरेक्ट प्रकृति के साथ में रिलेशन में आया, इंटरेक्ट हुआ, ये यहाँ पे देखा जाता है, जिसके कारण से हम यहाँ पे महत्वपूर्ण घटक कृषि को मानकर चलते हैं। इस काल में जो जीवन इतना अत्यधिक बदल गया कि इस काल को नवपाषाण कालीन क्रांति के तौर पे कहा जाता है, क्योंकि जो समय के साथ में जो परिवर्तन हुआ, जो नैसी नवपाषाण कालीन क्रांति शुरू होता है, तो जो जीवन व्यापन करने का तरीका था मानव का, इससे पहले तक का समय के अंदर में, उसके अंदर में परिवर्तन देखा जाता है। जैसे कि आपने पढ़ा होगा कि आरंभिक मानव आरंभिक मानव स्टार्टिंग में अखेट के द्वारा, संग्रहण के द्वारा, शिकार के द्वारा अपना जीवन व्यापन करते थे। कंदमूल के फल इकट्ठा करके खा लिया, छोटे जानवरों को मारकर खा लिया, ठीक है, जो गिरे हुए हैं फल उनको इकट्ठा करके खा लिया, जो मरे हुए जानवर उसको खुरच के खा लिया। तो कुछ इस तरीके से अपना जीवन व्यापन करते थे और यही उनका जीवन व्यापन का आधार था। पर जैसे ही कृषि की शुरुआत होती है, आदि मानव सब जो भी थे, आरंभिक मानव जो भी थे, वो एक जगह स्थिर होकर कृषि करने की शुरुआत करना और पशुपालन की ओर बढ़ना, कृषि की शुरुआत करना, ये सारी चीजें आती हैं। तो वहां पर कहा जाता है कि जो मानव जीवन का जो परिवर्तन था ना, परिवर्तन का आधार नवपाषाण कालीन क्रांति को हम कह के चलते हैं कि उसके कारण से यहाँ पे मानव जीवन के स्वरूप में परिवर्तन आया, उसके जीवन व्यापन के तरीके में परिवर्तन आया। इसी कारण से नवपाषाण कालीन को हम क्रांति के तौर पे डिफाइन करते हैं कि ये क्रांति का काल था जहाँ पे परिवर्तन का दौर देखा जाता है। पर बहुत सारे जो इतिहासकार हैं वो इसको एक्सेप्ट नहीं करते कि ये क्रांति का दौर रहा। वो ये मानते हैं कि ऐसा नहीं था कि पर्टिकुलर इस एज में शुरू हो गया होगा, अचानक से जैसे ये एज एंटर हुआ होगा यहाँ पे कृषि शुरुआत हो गई होगी, ऐसा नहीं हुआ होगा। कृषि की शुरुआत के लिए एक अच्छा खासा लंबा समय लगा होगा, एक लंबा समय अंतराल के बाद कृषि का शुरुआत हुआ होगा, ठीक है। तो ये कुछ इतिहासकारों का मानना और यहाँ पे मतभेद हमें देखने के लिए मिल जाता है। कुछ इतिहासकार मानते हैं कि जो नवपाषाण कालीन जो पूरी युग है वो क्रांतिकारी युग रहा, जहां पर कृषि की शुरुआत देखी जाती है। पर कुछ इतिहासकार इसको क्रांतिकारी युग नहीं मानते, नॉर्मल ट्रांसफॉर्मिंग समय मान के चलते हैं कि एक समय अंतराल के बाद में कृषि की शुरुआत हुई, ये मानकर चलते हैं। मानव ने कृषि के जो आविष्कार है उसको पूरी तरह से अपना लिया, तभी से नवपाषाण युग का आरंभ हुआ, ये माना जाता है। जैसे ही मानव के द्वारा कृषि को अपनाया गया, कृषि के आविष्कारों को अपनाया गया, उसके बाद नवपाषाण युग की शुरुआत हो जाती है। इस क्रांति को लाने में नवपाषाण कालीन उपकरण तकनीक में वो परिवर्तन महत्वपूर्ण योगदान देखा जाता है। अब देखो, ऐसा नहीं था कि कृषि की शुरुआत अचानक से हो गई। आप अगर आरंभिक मानव को स्टडी कर रखे हो तो आरंभिक मानव का आपको जीवन व्यापन का चक्र पता है कि किस तरीके से जीवन व्यापन होता था, उनके पास औजार किस प्रकार के थे और किस तरीके से समय के साथ में उसके अंदर परिवर्तन आया। जैसे जैसे औजारों में परिवर्तन आया, उनके शिकार करने के पैटर्न में परिवर्तन आया, शिकार करने के पैटर्न में परिवर्तन आया, उनके जीवन यापन के तरीकों में भी परिवर्तन हमें देखने के लिए मिल जाता है। ठीक है, जो स्टार्टिंग में बड़े औजार थे, पाषाण के औजार हुआ करते थे, बड़े भारी औजार हुआ करते थे, जिसके कारण से वो छोटे जानवरों का ही शिकार कर पाते थे। जैसे जैसे उनके जो औजार थे धारदार नुकीले बनते चले गए, तो उन्होंने बड़े जानवरों को शिकार करना स्टार्ट कर दिया। ठीक है, तो ये जैसे जैसे उनका जैसे शिकार में परिवर्तन हुआ ना, औजार में परिवर्तन हुआ, जो उनका जीवन व्यापन करने का तरीका था उसके अंदर भी परिवर्तन हुआ। जो पहले आरंभ में जब छोटे जानवरों को शिकार करना होता था तो वो छोटे ग्रुप में रहा करते, पर बड़े जानवरों को शिकार करने के लिए वो बड़े ग्रुप के अंदर में जुड़ते चले गए। जो उनका ग्रुप होता था, समुदाय होता था, कुंबा होता था, वो बड़ा देखा जाता था, जिसके कारण से यहाँ पे हम ये भी कहते हैं कि उनके जीवन व्यापन के तरीके में भी परिवर्तन हुआ। और यहाँ पे मेन चीज यहाँ पे अगर आप फोकस करोगे तो सब कुछ आता है औजार के ऊपर। जैसे जैसे उनका औजार, उपकरण, जो हथियार था उसके अंदर में परिवर्तन हुआ, अलग अलग तरह के हथियारों का उपयोग किया जाने लगा जीवन व्यापन के आधार के तौर पे, तो उसके साथ साथ में यहाँ पे तकनीकी आधार पर हम कृषि की ओर अग्रसर हुए और कृषि के लिए औजार बनाना स्टार्ट किया। जैसे अब मान लो कोई बीज लगाना है, तो बीज के ऐसे तो फेंक के लग रहेगा नहीं, उसको मिट्टी में गड्ढा खोदने के लिए चाहिए, तो मिट्टी में गड्ढा खोदने के लिए कुछ ऐसा औजार बनाओ जिससे गड्ढा खोदा जा सके, क्या पता कुछ और यूज करने के लिए उसका किया जा रहा हो। ठीक है, तो उसके बाद वहां पे कुदाली या फावड़ा जो भी आप बोलते हो उसको वहां पे निर्माण हुआ, उसके बाद वहां पे बीज लगाया गया, तो अलग अलग तरीके से वहां पे उसका स्टार्ट हुआ। ऐसा नहीं था कि डायरेक्ट उसको पहले से ही पता था कि अच्छा कृषि दर्शन देखकर आया हूँ, डीडी न्यूज से छह बजे आता है तो उसमें बताया था कि ये वाला खाद यूज करना है, ऐसा करना है, ये करना है, ऐसा तो था नहीं, कृषि दर्शन तो देखकर आया नहीं था बंदा। तो एक लंबे समय अंतराल के बाद में कृषि की शुरुआत यहाँ पे देखी जाती है। और कृषि की शुरुआत के लिए जो जमींदार तत्व देखोगे ना, जो इंपॉर्टेंट थिंग देखोगे ना, वो आता है उसका उपकरण को मानते, तकनीक को मानकर चलते। जैसे जैसे तकनीक में परिवर्तन होता जा रहा था उसके अंदर में परिवर्तन देखा जाता है। इस क्रांति को लाने में नवपाषाण उपकरण को महत्वपूर्ण परिवर्तन के तौर पे देखा जाता है, योगदान के तौर पे देखा जाता है। इस काल में जो मानव के द्वारा में जो चावल गेहूं जैसी फसलों का उत्पादन करके अपना भोजन स्वयं प्राप्त करने के करने लगे। और देखो कृषि की ओर अग्रसर होने का एक रीजन और भी अगर मैं आपको डिफाइन करूं तो जैसे हम आरंभिक मानव को पढ़ते हैं तो आरंभिक मानव का जो जीवन व्यापन का आधार था वो शिकार और संग्रहण के ऊपर में निर्भर था। संग्रहण में वो कंदमूल के फल जंगलों से इकट्ठा करते थे और उसी को खाया करते थे। शिकार में वो छोटे जानवरों का स्टार्टिंग में शिकार करते थे, फिर औजार में परिवर्तन हुआ तो बड़े जानवरों का शिकार करने लगे। अब एक समय के बाद में किसी भी जंगल में, कितना भी बड़ा जंगल होगा ना, तो वहां का जो शिकार होगा वो खत्म होने के कगार पे आ जाएगा, या मिलना बंद हो जाएगा, या रिस्की हो जाएगा, बहुत सारी चीजें हो सकती हैं, ठीक है। तो उसके बाद मानव कहीं ना कहीं, और मानव की जनसंख्या जैसा था नहीं कि वो रुका हुआ है, धीरे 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 बढ़ ही रहा था, तो बढ़ रहा था तो उसके लिए कुछ ना कुछ तो खाने के लिए चाहिए ना, तो वहां पर वो कृषि की ओर अग्रसर हुए, एक जगह स्थिर होकर खाना स्टार्ट किया। और ये नहीं था कि एक दिन में जो भी चीजें मैं बता रहा हूँ ना कि औजार में परिवर्तन हो गया, बड़े जानवरों को शिकार करने लगे, ठीक है, खाना खत्म हो गया, ये जो भी चीज मैं बता रहा हूँ ना, ऐसा नहीं था कि एक दिन या एक दो महीने के अंदर में हो गया। इसको होने में ना हजारों सालों का गैप देखा जा सकता है, हजारों सालों का परिवर्तन का दौर देखा जा सकता है, जिसके बाद ये सारी चीजें होती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम यहाँ पे कृषि की शुरुआत करना स्टार्ट करते हैं और अपना भोजन स्वयं प्राप्त करने लग जाते हैं। यह मानव तथा पर्यावरण के बीच संबंधों में एक नए युग का आगाज माना गया। यहीं से पर्यावरण और ह्यूमन जो इंसान है उसके बीच में रिलेशनशिप स्टार्ट हो जाता है। नवपाषाण काल में पाषाण शिल्प उपकरण में परिवर्तन हम देखने के लिए मिलते हैं, दूरगामी परिणाम इसके देखने के लिए मिलते हैं। जो भी परिवर्तन हुए पाषाण शिल्प उपकरणों के अंदर में, औजारों के अंदर में, उसका जो परिणाम है ना बहुत दूर तक हमें देखने के लिए मिलते हैं, दूरगामी परिणाम हमें देखने के लिए मिलते हैं। उसके परिवर्तन का इम्पैक्ट हमें लंबे टाइम तक देखने के लिए मिल जाता है। इतिहासकार गोल्डन चाइल्ड, यहाँ पे गोल्डन चाइल्ड करके इस इतिहासकार के नाम को एक बार कंफर्म कर लेना अपने बुक में, मुझे इसके नाम पर डाउट है, गार्डन चाइल्ड है या गोल्डन चाइल्ड है, एक बार अपने बुक में कंफर्म कर लेना, ठीक है। सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट ये करने वाला हूँ, जो भी नाम हो ना मुझे कमेंट करके जरूर बताना, जिससे मैं भी उसको रिमाइंड कर सकूँ। तो इतिहासकार गोल्डन चाइल्ड ने इस अवस्था को नवपाषाण कालीन की संज्ञा दी। यहाँ पे जो इतिहासकार थे गोल्डन चाइल्ड, उनके द्वारा ये माना गया कि जो पूरा ये टाइम पीरियड है ना, ये नवपाषाण क्रांति के अंतर्गत आता है। इस पूरे टाइम पीरियड को हम नवपाषाण क्रांति कहेंगे, ये उनका मानना था। पर बहुत सारे इतिहासकार इसको एग्री नहीं करते थे। कुछ इतिहासकार मानते थे कि नवपाषाण कालीन क्रांति का दौर है, जहां पे क्रांतिकारी दौर शुरुआत हो चुका है, जहां पे क्रांतिकारी चीजें चल रही हैं, पर कुछ इतिहासकार इसको डिनाई करते थे। आगे हम डिस्कस करें तो मानव जीवन पर इन नए पाषाण उपकरणों तथा शिल्प का प्रभाव अत्यंत महत्वपूर्ण था। जो मानव जीवन था ना, जैसे जैसे औजारों में परिवर्तन हुआ था, जैसे जैसे शिल्प के जो उपकरण थे उसके अंदर परिवर्तन हो रहा था, तो उसका इम्पैक्ट मानव जीवन के ऊपर में पड़ रहा था। किस तरीके से पड़ रहा था? अब मान के चलो आपका एक ग्रुप है जो, जो भूख लगा हुआ है और आपके पास बड़े औजार हैं। अब बड़े औजार से जब आप शिकार करने जाओगे तो छोटे जानवरों का शिकार कर पाओगे, क्योंकि वो बड़े औजार बड़े जानवरों के लिए कारगर नहीं, तो वो फेंकने में बनाता नहीं है या चीज़ें करने में करता नहीं है। तो आपने छोटे जानवरों का शिकार किया तो उससे पेट नहीं भर सकता, तो आपके भूख पे इम्पैक्ट पड़ा। पर जैसे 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 आपका औजार बहुत धारदार नुकीला होता चला गया, एकदम ऐसा बना दिया आपने ना कि एकदम यहाँ से मारो वहां पे मरने वाला है, ठीक है, इस तरह का उपकरण आपने बना दिया, तो क्या होगा, आप जरूरत से ज्यादा शिकार करने लग जाओगे, आपके जो जीवन व्यापन है उसके ऊपर परिवर्तन देखने के लिए मिलेगा, उसका इम्पैक्ट आपके ऊपर डायरेक्टली इनडायरेक्टली देखने के लिए मिलने वाला है। तो ये चीजें यहाँ पे देखी जाती है। इस काल में जो पत्थर के बने उपकरण थे वो गोलाकार और चिकनी लंबी धार वाले होते चले गए, ठीक है। जो भी पत्थर के उपकरण बनाए जाते थे वो गोलाकार होते थे, पूरे एकदम शेप में होते थे, चिकनी चिकनी और लंबी धार वाले हुआ करते थे। इसके अंदर पूरे फलके जो होते थे ना, शेड होते थे, वो बहुत ज्यादा धार वाला होता था, जिससे आसानी से शिकार किया जा सकता था। इसी कारण से भूमि की जुताई एक आसान प्रक्रिया होती चली गई। जैसे जैसे औजार में परिवर्तन हुआ, औजारों के धार बढ़ते चले गए, औजारों के जो तरीके थे बनाने के उसमें परिवर्तन हुआ, तो उसके कारण से यहाँ पे भूमि जुताई भी माना जाता है कि आसान हो गया होगा और यहाँ से भूमि जुताई स्टार्ट किया गया होगा। नवपाषाण कालीन मानव ने भोजन की आपूर्ति को बढ़ाने के लिए भूमि में बीजों को बोना भी आवश्यक था। अब जैसे जैसे नवपाषाण क्रांतिकारी मानव का शुरुआत होता है तो यहाँ पे देखा जाता है कि मानव के द्वारा भूमि के अंदर में, जमीन के अंदर में बीज बोया जाना लग, बोया जाने लगा और यहाँ से कृषि की शुरुआत देखी जाती है। नए शिल्प उपकरण का उपयोग करना, जो भी नए नए औजार थे, उपकरण थे, उसका उपयोग करना और इसके कारण से खेती का जो है ना आसान बनाना और उसको लाभदायक तौर पे यूज करना, ये देखा जाता है। अब पूर्व काल में प्रयोग किए जाने वाले अनगढ़ उपकरण, अनगढ़ मतलब जो अधूरे उपकरण थे, अनगढ़ उपकरण के स्थान पर पत्थरों के बने कुल्हाड़ी और पेड़ों को काटने के लिए, भूमि को साफ करने के लिए उपयोग किया जाने लगा। अब जैसे देखो यहाँ पे ना, जैसे मानव की संख्या बढ़ती जा रही है समय के साथ में, मानवों की संख्या धीरे धीरे बढ़ती जा रही है, उनका ग्रुप बड़ा होता जा रहा है, तो बड़ा हो रहा है तो पहला अगर मान लो दो व्यक्ति है तो एक पेड़ को काट कर भी किसी तरीके से रह लिया, एक छोटी सी जगह में एडजस्ट कर लिया, पर वहां पे अब अगर 500 लोग हो गए तो 500 लोगों को रहने के लिए जगह चाहिए, तो क्या करेंगे, कहाँ जाएंगे रहने के लिए? पेड़ पे तो रहना शुरू नहीं कर देंगे जानवरों की तरह, जमीन पे ही रहेंगे। तो उसके लिए उन्होंने कुल्हाड़ी जैसे औजारों का निर्माण किया। जैसे ही कुल्हाड़ी जैसे औजारों का निर्माण किया तो उससे भूमि को साफ करने के लिए, पेड़ों को काटने के लिए, ठीक है, पेड़ को काटकर भूमि को साफ करने के लिए उसका उपयोग किया जाने लगा। अब जैसे जैसे पेड़ों को काटा जाने लगा ना, तो जमीन वहां की समतल होती चली गई, भू रहने लायक होती चली गई और वहां पे मानव द्वारा रहना स्टार्ट कर दिया गया। देखो अब उनके जरूरत जो था ना, जरूरत कि मुझे रहना है, रहने में पेड़ बाधा बन रहा था तो उसको पेड़ को साफ किया, वो होने लगा। अब जैसे जैसे पेड़ साफ किया गया तो उसके द्वारा धरती को खुदाई उदाई भी हुआ, उसमें कोई बीज डाला गया तो उसके बाद पता चला अच्छा ये बीज तो उग रहा है, ठीक है उग रहा है तो फिर ये चीज हो सकता है, ये चीज हो सकता है, ऐसे ऐसे करके मतलब उनको ये चीजें भी समझ में आती है, ठीक है, समझ में आता है। इसी तरह प्राचीन अगर आप देखोगे तो फावड़ा जो था लकड़ी से जुड़े नुकीले पत्थर पर नोक वाला हुआ करता था। जो फावड़ा हुआ करता था ना उसके अंदर में लक्कड़ का हत्था लगाया जाता था, जो नुकीले पत्थर से एक तरह से ऐसे जुड़ा होता था, ठीक है, नुकीला होता था ये पूरा इस तरीके से। और इसका जो उपयोग होता था ना भूमि को खोदकर मुलायम बनाने के लिए, जो सख्त भूमि होती थी ना उसको खोदकर मुलायम बनाने के लिए इसका उपयोग किया जाता था। साथ ही नए उपकरण जैसे चिकने नुकीले भाले, बाणों और अखेट करने के लिए सरल कार्य करने लगे। जो नुकीले बाण हुआ करते थे, ठीक है, भाले, भालों का निर्माण किया जा, जाने लगा, ठीक है। इनके जरिए ना जो नए उपकरण थे इनके जरिए जो शिकार था वो आसान होता चला गया, ठीक है। आप देखो भालों के निर्माण से क्या हुआ कि वो एक जगह से दूसरी जगह आसानी से शिकार कर सकते थे, खड़े खड़े भी अपने भाले को फेंक कर शिकार कर सकते थे। ये चीजें उनकी आसान बनाती चली जाती है। बाण जो थे वो शिकार करना आसान बनाते चले गए, अखेट करना जो जानवरों को शिकार करना वो आसान बनता चला गया। ये चीजें यहाँ पे देखी जाती है। इन शिल्प उपकरणों के कारण से शिकार के लिए ज्यादा लंबी दूरियां तय करने की जरूरत नहीं रह गई। जैसे जैसे औजार में परिवर्तन हुआ, स्टार्टिंग से मैं एक ही लाइन रिपीट कर रहा हूँ बार बार, औजार में जैसे जैसे परिवर्तन हुआ ना उनके जीवन यापन के तरीके में परिवर्तन हुआ, शिकार करने के तरीके में परिवर्तन हुआ, और इसी के इम्पैक्ट के बाद नवपाषाण कालीन की शुरुआत देखा जाता है, जहां पे कृषि की शुरुआत प्रॉपर तरीके से हो चुका था। ठीक है, वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं आप सभी व्यूअर्स से एक रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर अभी तक आपने हमारे The E Nub चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। आपके एक एक लाइक शेयर सब्सक्राइब से हमें मोटिवेशन मिलता है और हम अच्छे से मेहनत कर पाते हैं और आपके लिए वीडियो लेकर आ पाते हैं। अभी जो हमारा The E Nub चैनल है उसके ऊपर में साठ हज़ार सब्सक्राइबर हो चुके हैं, साठ हज़ार का हमारा The E Nub का परिवार हो चुका है। इसको हम बढ़ाकर एक लाख के करीब में लाना चाहते हैं। तो जो भी व्यूवर्स है अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों तक पहुंचाएं। और आपके एक एक लाइक शेयर सब्सक्राइब से ना हमें मोटिवेशन जब मिलता है तो हम और अच्छे से मेहनत कर पाते हैं और अच्छे से वीडियो बना पाते हैं। एंड अगर आपको Ma History का नोट चाहिए तो डायरेक्टली आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं, वहाँ पे आपको गूगल ब्लॉगर का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप Ma History के नोट्स को स्टडी कर सकते हैं, इस वीडियो को नोट्स को स्टडी कर सकते हैं। क्वेरा पे आपको नोट्स मिल जाएगा, वहाँ पे भी लाइक कमेंट्स लाइक के कमेंट शेयर कीजिएगा, जिससे हमें वहाँ पे भी आपका रिस्पॉन्स का पता चल सके कि आप हमारी वीडियोस को देखकर गूगल ब्लॉगर का यूज़ कर रहे हैं। और नब इन्फो पे IGNOU से रिलेटेड जो भी अपडेट है, आपके एग्जाम असाइनमेंट से रिलेटेड अपडेट है, वो आपको यहाँ पे मिलने वाला है। तो फ्रेंड्स जरूर लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों तक पहुंचाइए इस वीडियो के लिंक को, जिससे वो भी इस वीडियो का फायदा उठा सके। चलिए आगे हम बढ़ते हैं और आगे हम डिटेल में समझते हैं।
कुछ विद्वानों का मानना था कि नवपाषाण कालीन जो क्रांति है वो नवपाषाण काल में जो कृषि को छोड़कर अन्य जो भी परिवर्तन उसका सारा श्रेय नवपाषाण तकनीक को हम नहीं दे सकते, ये माना जाने लगा। अब जैसे देखो यहाँ पे ना अलग अलग विद्वान जो थे, इतिहासकार थे, उनका मतभेद है आपस में। कुछ विद्वानों का मानना है, कुछ इतिहासकारों का मानना है कि जो नवपाषाण काल था वो क्रांतिकारी काल के तौर पे उनको डिफाइन करते हैं। इसका रीजन ये था कि नवपाषाण काल से ही पूरी तरह से कृषि की ओर मानव अग्रसर हो चुका था, कृषि की शुरुआत हो चुकी थी, मानव द्वारा कृषि किया जाता था। पर वहीं पे कुछ विद्वानों का यहाँ पे डिफेंड करते हैं इसको कि ऐसा नहीं है कि कृषि की शुरुआत नवपाषाण काल में ही हुआ, पहले से बंदा रोक कर बैठा हुआ था, ठीक है, एकदम प्रेशर बनाकर बैठा हुआ था, जैसे ही नवपाषाण क्रांति काल शुरुआत हुआ वहां पे जाकर वो खेती करने लग गया, ऐसा कुछ था नहीं। एक लंबे समय अंतराल से कृषि चलता हुआ आ रहा था, पूरी तरह से विकसित नवपाषाण काल में हुआ, ये उनका मानना। साथ ही साथ ये माना गया कि कृषि को छोड़कर जो भी परिवर्तन हुए इसके अंदर में, सिर्फ कृषि के अंदर में हम परिवर्तन देखते हैं कि औजार के कारण से परिवर्तन हुआ, बाकी और भी जगह तो परिवर्तन हुआ था, वहां पे क्या हम औजारों को श्रेय दे सकते हैं कि औजारों के कारण से परिवर्तन हुआ? तो ये यहाँ पे मानना था कि नवपाषाण काल में कृषि को छोड़कर जो भी अन्य परिवर्तन हुआ उसका सारा श्रेय नवपाषाण तकनीक को हम नहीं दे सकते हैं, ऐसा कुछ विद्वानों को मानना था। कृषि के अंदर में परिवर्तन का श्रेय तो हम औजारों को देते हैं, औजारों को मानते हैं, क्योंकि जैसे जैसे औजारों में परिवर्तन हो रहा था ना, मानव के जीवन व्यापन के तरीके में भी परिवर्तन हो रहा था। जब तक मानव के पास में औजार नहीं था खोदने के लिए, उसने खोदने का उपयोग नहीं किया। जैसे ही औजार खोदने के लिए आया तो उसने खोदने का उपयोग किया, ठीक है। तो उसी तरीके से यहाँ पर मान के चलते कि औजारों के परिवर्तन के साथ में ही कृषि के अंदर में परिवर्तन देखा जाता है। इस काल में कृषि के विकास के कारण से विविध परिवर्तन हुआ, कई तरह के परिवर्तन हमें देखने को मिल जाता है, ठीक है। जैसे जैसे कृषि का विकास होता है उसके अंदर में अलग अलग तरह के परिवर्तन यहाँ पे देखने को मिलता है। जो भोजन तुरंत इस्तेमाल में नहीं आता था उसको सुरक्षित रखना आवश्यक हो गया। अब देखो पहले क्या था कि छोटे जानवरों का शिकार करते थे तो कम मांस हुआ करता था, कम भोजन रहता था, तो उतने में एडजस्ट होकर खा लिया जाता था। परंतु अब जैसे औजारों में परिवर्तन हुआ तो बड़े जानवरों का शिकार करना स्टार्ट किया, जिसके बाद क्या हुआ कि उनको भोजन बाद के लिए भी सुरक्षित रखना पड़ जाता था क्योंकि वो बच जाता था। तो यहाँ पे बाद के लिए सुरक्षित रखने के लिए किस तरह से सुरक्षित रखा जाए इसके बारे में सोचना आरंभ कर दिया गया। फसल को काटने के पश्चात तुरंत सारा अनाज खर्च नहीं हो सकता था, ठीक है। अब जैसी फसल मान लो आपने बोया कुछ, तो ऐसा था नहीं कि दस किलो अनाज हुआ तो दस किलो के दस किलो आप एक दिन में खा जाओगे। तो आगे कैसे लेके चल सकते हो, आगे किस तरह से स्टोर कर सकते हो, स्टोर करने की तकनीक क्या है, इसके बारे में सोचा जाने लगा। अगली फसल तक चलाना था उनको, जो भी फसल है, जो भी उन्होंने बोया अनाज, अगली फसल तक चल सके, बोने के लिए कुछ बीज बचा कर रखना था आवश्यक। इसके लिए उन्होंने प्राचीन नवपाषाण कालीन बस्तियों के अंदर में धान्य कोठार पाए जाते हैं। धान्य कोठार मतलब क्या है, एक तरह से कोठरी, कोठरी जिसके अंदर में अनाज रखा जाता है, कोठरी एक तरह का, ठीक है, स्टोरेज जैसा, स्टोरेज हाउस, वेयर हाउस जैसा यहाँ पे बनाया गया, जो नौपाषाण कलाकालीन बस्तियों के अंदर में हमें देखने को मिल जाता है, जिसे धान्य कोठार के तौर पे हम बोलते हैं। अधिशेष अनाज खराब मौसम के समय में फसल को खराब होने पे काम आता है। अधिशेष मतलब जो एक्स्ट्रा अनाज था ना, एक्स्ट्रा जो ज्यादा था, उसको इसके अंदर में स्टोर करके रखा जाता था। जब कभी खराब मौसम हो, कभी कुछ ऐसा फसल खराब हो गया या फसल बोना है, बीज के लिए यूज करना है, कभी और यूज करना है, तो उसके लिए यहाँ पे यूज कर सके, इसके लिए यहाँ पे धान्य कोठार के अंदर में इसको रखा जाता था। इससे जीवन, इससे बढ़ती हुई जनसंख्या और जीवन निर्वाह भी होता था। जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ती थी ना और जीवन निर्वाह करने का जो तरीका था उसके अंदर परिवर्तन हो रहा था, तो उसके लिए भी इसका उपयोग किया जाता था कि कैसे हम बाद में इन अनाजों का उपयोग कर सकते हैं। ठीक है, समझ में आता है। आगे देखते हैं। इसके अलावा कृषि विस्तार ने पशुपालन को एक बृहद आधार प्रदान किया। जैसे जैसे कृषि के अंदर में विस्तार हुआ तो वहां पे पशुपालन क्षेत्र के अंदर में विस्तार में देखने के लिए मिल जाता है। फसल कटने के बाद खाली भूमि पर ठुंठू जो पशुओं के चारे के लिए उपयोग किया जाता था। ठीक है, यहाँ पे आपने देखा होगा जो दिल्ली, पंजाब, हरियाणा के अंदर में जो घास वो धान के और गेहूं के जो बचे हुए रह जाते हैं ना, उसको जलाते हैं, उसके बाद पॉल्यूशन होता है। नाम मुझे एग्जैक्ट नाम याद नहीं आ रहा, पवार या पता नहीं क्या बोलते हैं, नाम याद नहीं आ रहा मुझे। तो वो तो उसी तरह का जैसे धान वान कटने के बाद फसल ऊपर से तोड़ लिए, नीचे वाला जो रह जाता है ना घास का ठुंठू जिसे हम बोलते हैं, तो उसको पशुओं के प्रयोग के लिए छोड़ा जाता था। पशु उसका उपयोग करते थे, चारा के रूप में उसको खाया करते थे। तो जो भी पशुपालक हुआ करते थे ना, या जो खाना बदोश हुआ करते थे, खाना बदोश पशुपालक, वो खेतों में आ जाया करते थे जहाँ पे खेती हुई, जहाँ पे पहले से ही ये ठुंठू उगा रहते थे और उसको खाकर अपने जानवरों को खिलाकर इस तरीके से उसका जीवन यापन करते थे और वो एक तरह से चारे के रूप में उसका उपयोग करते थे। इसके बदले में वो किसानों को पशुओं का दूध, मांस और कर्ण जो होते थे वो देते थे, ऊन दिया करते थे। ठीक है, बदले में पशुओं का जो मांस है वो दे दिए, दूध दे दिए, अगर उन्हें ऊन चाहिए तो ऊन दे दिए। तो इस तरह से उनका लेन देन चलता था, आपस में विनिमय चलता था। इन गतिविधियों के परिणाम स्वरूप ये होता था, मानव की जो आखेट पर निर्भरता थी वो कम होती चली जाती थी, जो शिकार पर डिपेंडेंसी थी ना ह्यूमन की, वो कम होती चली जाती थी। ठीक है, क्योंकि देखो मानव द्वारा कृषि करने के कारण से क्या हुआ, जो एक पशुपालक वर्ग है वो भी कहीं ना कहीं उस पर डिपेंडेंट होने, होने लगा। तो जो शिकार करने की जो आदत थी ना वो धीरे धीरे खत्म होती जा रही थी और उसकी निर्भरता भी कम होते जा रही थी। इसी कारण से जो स्थायी कृषि समुदाय और आवासीय गाँव की स्थापना होती चली गई। अब देखो जो मानव था ना वो से दो से तीन ग्रुपों में बढ़ता चला गया। एक ग्रुप ऐसा बन गया जो स्थायी कृषि समुदाय के तौर पर जाना गया, जो परमानेंट कृषि करता था, खेती बाड़ी करता था और एक आवासीय गांव के अंदर में रहा करता था, एक स्थायी निवास स्थल था। अगर उससे कोई पूछेगा भैया कि क्या एड्रेस है तुम्हारा, तो बता देगा कि मेरा ये एड्रेस है, मेरे घर का ये एड्रेस है, क्योंकि वो उसी जगह परमानेंट रहता है। पर बाकी अगर आप खाना बदोश पशुपालक से पूछोगे या खाना बदोशों से पूछोगे तो उनके पास कोई परमानेंट एड्रेस नहीं है, आज इधर कल इधर कल उधर, बहती हवा सा। ठीक है, तो वो चीजें रहती है। तो यहाँ पे परमानेंट एड्रेस की शुरुआत हो जाती है, अस्थायी निवास की शुरुआत हो जाती है, स्थायी कृषि समुदाय की शुरुआत हो जाती है, ये भी देखा जाता है। धीरे धीरे जो कृषक समुदाय थे अपनी आपूर्ति को, आपूर्ति से अधिक अनाज का उत्पादन करने लगे, जितना उनको जरूरत था उससे ज्यादा उनका अनाज उत्पादन होने लगा। इसके लिए वो काली में मतलब का, उस, इस काल में मिट्टी तथा उससे बनी हुई निर्मित स्थानों में अधिक उत्पादन को एकत्रित करना संभव हो गया। अब वो क्या करते थे, एक तरह से कोठरी जैसा बनाया करते थे जहां पे मिट्टी का बना होता था कोठरी, जिसके अंदर में अनाज को स्टोर किया जाता था और इसके ऊपर में मिट्टी के ढक्कन हुआ करते थे, यहाँ से निकालने के लिए एक छेद जैसा हुआ करता था, इसमें से निकाल लो, वापस ये ढक्कन को लगा दो, ऊपर से अनाज डाल दो, जब ये खाली हो जाए फिर अनाज इसके अंदर में डाल दो, पूरा भर गया, फिर यहाँ से निकालते जाओ जब जब आपको जरूरत हो। तो इस तरह से कोठरी का निर्माण यहाँ पे किया जाने लगा। इन अधिशेष उत्पादनों का विनियोजन गैर कृषि उत्पादों कार्य के लिए संग्रह संग्रह को लोगों के लिए किया जाने लगा। अब ऐसा नहीं होता था कि जो ये स्टोर किया गया ना हमेशा अपने यूज के लिए ही करने वाले हैं। गैर कृषि कार्य अगर कुछ इस तरह का कार्य है, क्योंकि देखो जो खाना बदोश लोग हुआ करते थे कई बार वो विनिमय पे काम करते थे कि हम आपको मांस देंगे, हम आपको अपने जानवर देंगे, बदले में आप हमें अनाज दे दीजिए। तो उस तरह से जो गैर कृषि कार्य होते थे उसके बदले भी वहाँ पे ये चीज़ें की जाती थी। साथ साथ में होता था कि हम आपको जानवरों का दूध देंगे, ऊन देंगे, ठीक है। तो अलग अलग तरह के जो होते थे ना चीज़ें, उसके लिए भी यहाँ पे लेन देन के लिए इसका उपयोग किया जाने लगा। नवपाषाण कालीन क्रांति के अगर आप देखोगे तो इसके में आ, इसके लिए जो क्रांतिकारी परिवर्तन इसको देखा जाता है, इसको शब्द को लेकर विद्वानों में काफी ज्यादा मतभेद हमें देखने के लिए मिलता है, ये मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया। इसकी कालावधि अगर देखोगे तो 7000 ईसा पूर्व से लेकर 3000 ईसा पूर्व तक का माना गया है। इरफान हबीब का मानना है कि नवपाषाण कालीन क्रांति उससे पूर्व सभ्यता का युग तुलनात्मक रूप से देखा गया, ठीक है। उसके आसपास का जो टाइम पीरियड है ऑलमोस्ट सिमिलर ही माना गया, उसके पहले ही शुरुआत हो चुका था, ये भी देखा जाता है। उदाहरण के लिए पहले मध्य पाषाण काल और लघु पाषाणिक विशेषता के लिए हुआ था। इसकी कालावधि भारत में लगभग 25,000 वर्ष की थी। तो नॉर्मली किस तरीके से मानव का परिवर्तन हुआ, देखो अब नवपाषाण कालीन को हम कहते हैं कि क्रांतिकारी दौर था जहाँ पे कृषि की शुरुआत हुई। तो ऐसा था नहीं कि कृषि उसी दिन आकर शुरुआत हुई, उससे पहले से कृषि चलता हुआ आ रहा था। किस तरीके से वहां पे परिवर्तन देखा गया, इसको हम यहाँ पे लेके चलते हैं कि किस तरीके से परिवर्तन का दौर था, किस तरीके से परिवर्तन हुआ उसके अंदर में, इसको हम लेके चलते हैं, उसको हम मानते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इसी के बारे में हम बात करते हैं कि किस तरीके से परिवर्तन होता चला गया, मानव के द्वारा कृषि की शुरुआत किस प्रकार से हुई, इसको हम यहाँ पे डिफाइन करते हैं। तो यहाँ पे मैं चैप्टर एंड करूंगा। अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन हो, कोई डाउट हो, तो आप अपनी कमेंट बॉक्स के अंदर में रेज कर सकते हो। वीडियो का कमेंट बॉक्स आप सभी व्यूवर्स के लिए ओपन है। और सबसे पहले मैं यही रिक्वेस्ट करूंगा सभी व्यूवर्स से, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो दोनों चैनल को आपको सब्सक्राइब करना है, जहां पे The E Nub के ऊपर में Ma History और बाकी आपके कोर्स से रिलेटेड जितना भी अपडेट है कोर्स से रिलेटेड, 500 से ज़्यादा वीडियोस आपके Ma History से रिलेटेड है, तो वो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट कर सकता है, उसको देखिए।
और दिसंबर 2023 में आपके एग्जाम होने हैं। अगर आप एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो मैं रिक्वेस्ट ये करूंगा कि आप लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियोस जरूर देखें। The E nub के ऊपर में हर एक सब्जेक्ट का लास्ट फाइव ईयर की वीडियोस बनी रख, बना रखी है, उसको जरूर देखें। उससे आपको बहुत बेनिफिट मिलने वाला है। आपका जो सिलेबस है वो ऑलमोस्ट कवर हो जाएगा। आप ये मत सोच के चलो कि सर ने अभी तक सिलेबस नहीं करवा रखा, चैप्टर नहीं करवा रखा। चैप्टर से कहीं ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपका लास्ट फाइव ईयर की वीडियोस, तो उसको जरूर देखें, आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। साथ ही साथ नब इन्फो, जहां पर आपको जितना भी आपके कॉलेज से रिलेटेड अपडेट है, जितना भी आपके IGNOU से रिलेटेड असाइनमेंट एग्जाम से रिलेटेड अपडेट है, आपको टाइम टू टाइम यहाँ पे मिलने वाला है, तो इसको भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और आपके एक एक लाइक से सब्सक्राइब से हमें मोटिवेशन मिलता है कि हम और अच्छे से वीडियोस बना सकें, आपके लिए वीडियो बना के लेके आ सकें। तो फ्रेंड्स, अगर आपको Ma History का नोट्स चाहिए तो डायरेक्टली आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं, वहाँ पे गूगल ब्लॉगर का लिंक है, वहाँ से आप Ma History के नोट्स को स्टडी कर सकते हैं। इस वीडियो का नोट्स भी आपको वहाँ पे मिल जाएगा। तो यहाँ पे वीडियो एंड करते हैं। Thank you so much watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.